प्यारे बच्चों, अभी हमने पाठ पढ़ा लोष्ठ श्रृगालयोः मित्रता। आइए इस पाठ के अभ्यास प्रश्नों को देखते हैं। आप देख पा रहे हैं अभ्यास प्रश्न। पहला प्रश्न लिखता है, निम्नलिखित प्रश्नानाम उत्तराणि संस्कृत भाषया लिखत। बच्चों ध्यान दीजिएगा, यहाँ अभ्यास में जो प्रश्न दिए जा रहे हैं इन प्रश्नों के उत्तर यहाँ संस्कृत में लिखने के लिए कहा गया है। लेकिन कभी हो सकता है कि प्रश्न यही हो और इनके उत्तर संस्कृत में लिखने के लिए न कहा कर हिंदी में लिखने के लिए भी कहा जा सकता है। तो आपको संस्कृत और हिंदी दोनों में इसका उत्तर क्या होगा, क्या उत्तर लिखना है, इसकी तैयारी करनी है। तो आइए हम पहला प्रश्न लेते हैं। पहला प्रश्न है, कयोः मध्ये मित्रता अभवत। प्रश्न का प्रश्न क्या पूछा जा रहा है ये आप भली भांति समझ रहे हैं, फिर भी मैं आपको बता दूं इसको। कयोः मध्ये मित्रता अभवत, कयोः मतलब किन दो लोगों के बीच में, मित्रता अभवत मित्रता हुई थी। कयोः मध्ये मित्रता अभवत, किन दो के बीच मित्रता हुई थी, यह इसका तात्पर्य हुआ। देखिए प्रश्न संस्कृत में पूछा गया है, उत्तर आपको संस्कृत में लिखने के लिए निर्देश दिया गया है। लेकिन प्रश्न यदि यही हो और इसका उत्तर हिंदी में लिखने के लिए कहा जाए तब इसका उत्तर क्या होगा? तो इसके लिए चूंकि आपने पाठ समझा है, भली भांति समझा है, इसलिए इसका उत्तर आप संस्कृत में भी लिखने में समर्थ हैं और हिंदी में भी लिख सकते हैं। तो आप जानते हैं इस पाठ में किनके किनके बीच मित्रता हुई थी। हाँ बिल्कुल सही, लोष्ठ और श्रृगाल के मध्य मित्रता हुई थी। तो इसका उत्तर हमको संस्कृत में लिखना है। तो संस्कृत में उत्तर कैसे लिखेंगे? देखिए प्रश्न जिस भाषा में पूछा जाता है उत्तर भी हमें उसी भाषा में देने का प्रयास करना चाहिए। यहां लिखा है कयोः मध्ये मित्रता अभवत। तो कयोः जो कह रहे हैं इसमें कौन सी विभक्ति लगी है आप देखिए। हम यहाँ देखते हैं यहाँ पर षष्ठी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। षष्ठी विभक्ति द्विवचन का प्रयोग हुआ है कि इसमें किम शब्द में, किम शब्द में षष्ठी विभक्ति द्विवचन का प्रयोग हुआ है। इसलिए अब जो उत्तर हम लिखेंगे उसमें भी क्या होना चाहिए, जो उत्तर होगा वह पद भी षष्ठी विभक्ति वाला होना चाहिए। षष्ठी विभक्ति द्विवचन का पद जो है इसका उत्तर बनेगा। तो पाठ में हमने देखा दो लोगों के बीच मित्रता हुई थी, वे दो हैं श्रृगाल और लोष्ठ। तो उत्तर होगा लोष्ठ श्रृगालयोः मध्ये मित्रता अभवत। दोनों को एक साथ जोड़ दीजिए, लोष्ठ श्रृगालयोः, ऐसा कहने से लोष्ठ भी हो गया और श्रृगाल भी हो गया। यदि इसका हमको समास विग्रह करना होगा इस पद का, तो आपको मैंने पहले कहा था, बताया था कि लोष्ठ श्रृगालयोः मित्रता, तो लोष्ठ श्रृगालयोः यह जो पद है यह सामासिक पद है। समास को अलग करें तो लोष्ठ, लोष्ठम च श्रृगालः च तयोः, ये इसका समास विग्रह होगा। षष्ठी तत्पुरुष समास का यहाँ प्रयोग हुआ है। तो प्रश्न हमारा समास का यहाँ नहीं है। प्रश्न यहाँ पर क्या पूछा गया है कि कयोः मध्ये मित्रता अभवत। उत्तर क्या होगा? लोष्ठ श्रृगालयोः मध्ये मित्रता अभवत। लोष्ठ और श्रृगाल अर्थात मिट्टी के ढेले और श्रृगाल के बीच मित्रता थी, ये हिंदी में इसका उत्तर होगा। तो इस तरह से आप संस्कृत में और हिंदी में दोनों में इसका उत्तर लिखने में समर्थ हो सकते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, तडागे गत्वा शृगालः किम करोत्? तडागे गत्वा तालाब में जाकर शृगालः किम करोत्, श्रृगाल ने क्या किया, सियार ने क्या किया? तो आपने पाठ में पढ़ा, तो सियार जो है अपने मित्र के साथ तालाब गया और तालाब में जाकर क्या करता है वह, उसने स्नान किया था। तो इसका उत्तर क्या होगा? संस्कृत में हमको उत्तर देना है। तो तडागे गत्वा श्रृगाल, देखिए प्रश्न की भाषा जो है जहां तक हम ले सकते हैं लेने का प्रयास करें, उसके बाद जो उत्तर का अंश है उसको वहां हम जोड़ दें। तो तडागे गत्वा श्रृगालः, ये प्रश्न का अंश है, पूरा ले लें यहां तक। उसके बाद पूछता है किम अकरोत्, तो यहां पर हमको उत्तर लिखना है। तो उसने क्या किया था? उसने भली भांति स्नान किया था। तो उत्तर लिखेंगे तडागे गत्वा शृगालः सम्यक स्नानम करोत्। तडाग में जाकर, तालाब में जाकर सियार ने भली भांति स्नान किया। तडागे गत्वा शृगालः सम्यक स्नानम अकरोत्, ऐसा भी आप कर सकते हैं। दोनों को एक साथ जोड़ना चाहें तो स्नानमकरोत् ऐसा कहेंगे, स्नान मकरोत, स्नान मकरोत, या अलग अलग करना चाहें अलग कर लीजिए, स्नानम अकरोत् ऐसा। तो तडागे गत्वा शृगालः सम्यक स्नानम अकरोत्, ये इस प्रश्न का उत्तर हुआ। तो तालाब में जाकर सियार ने भली भांति स्नान किया, ये हिंदी में उत्तर हुआ। आइए अगला प्रश्न, शृगालः तडागम किम कथयत्? तालाब ने श्रृगालः तडागम किम कथयत्, ये प्रश्न है। सियार ने तालाब से क्या कहा? तो आपने देखा जैसे सियार जो है स्नान करके आता है बाहर, तब वो अपने मित्र लोष्ठ मिट्टी के ढेले के ऊपर बार बार पानी छिड़क रहा था। पानी छिड़कने से उसका मित्र क्या हो गया, वो नष्ट हो गया, गल गया, वो बहकर पानी में समा गया। जब सियार बाहर आता है और अपने मित्र को बाहर नहीं देखता है, तब सियार ने तालाब से क्या कहा, यह प्रश्न है। तो शृगालः तडागम किम कथयत्, सियार ने तालाब को क्या कहा? तो क्या कहा? तो उत्तर लिखेंगे, प्रश्न की भाषा में उत्तर देंगे। शृगालः तडागम अकथयत्।
सियार ने तालाब से कहा, क्या कहा? जैस करके आगे लिखेंगे, मह्यम मम मित्रम देहि, मह्यम मुझे मेरे, मेरा मित्र दे दो, अन्यथा मत्स्यम देहि, नहीं तो मछलियां दे दो। ऐसा सियार ने तालाब से कहा। तो हिंदी में उत्तर लिखेंगे इसका, सियार ने तालाब से कहा मुझे मेरा मित्र दे दो, अन्यथा मछली दे दो। ये इस तरह से इसका संस्कृत और हिंदी दोनों में हम उत्तर लिख सकते हैं। आइए अगला प्रश्न, शृगालः मत्स्यम कुत्र संस्थापितवान? सियार ने मछली को कहाँ स्थापित किया, कहाँ रखा? यह इसका हिंदी में तात्पर्य हुआ प्रश्न का। उत्तर लिखेंगे तो उत्तर में भी क्या करेंगे, प्रश्न की भाषा का उपयोग करते हुए हम उत्तर लिखेंगे। तो शृगालः मत्स्यम, श्रृगाल ने मछली को कुत्र, अब यहां उत्तर लिखना है। कुत्र मतलब होता है कहां, कहां रखा था वो? तो हम जानते हैं पेड़ की ठूंठ पर रखा था, और उस पेड़ की जो ठूंठ होती है उसको संस्कृत में क्या कहा जाता है? बिल्कुल सही, ठूंठ को स्थानु कहते हैं। तो स्थानु की सप्तमी विभक्ति एक वचन का प्रयोग कीजिए। जैसे गुरु की सप्तमी विभक्ति एक वचन का प्रयोग होता है गुरु, वैसे स्थाणु का क्या हो जाएगा? स्थाणु। तो शृगालः मत्स्यम स्थाणौ संस्थापितवान, सियार ने मछली को पेड़ की ठूंठ पर रखा। यह इसका हिंदी तात्पर्य हुआ। अगला प्रश्न, शृगालः स्थाणुं किमुवाच? सियार ने स्थाणु को अर्थात पेड़ की ठूंठ को क्या कहा? पेड़ की ठूंठ पर वह मछलियों को रखा था। जब वापस वह सियार आया घूमकर, तब देखता है उस स्थानु पर अर्थात पेड़ की ठूंठ पर मछली नहीं थी। तब सियार ने उस पेड़ की ठूंठ से क्या कहा था? उसने कहा था क्या कि मुझे मछली दो या लकड़ी दो, यही कहा था ना। हाँ, तो इन्हीं को क्या करना है, हमको संस्कृत में उत्तर लिखना है। तो उत्तर लिखेंगे, शृगालः स्थाणुम उवाच। सियार ने स्थाणु को कहा, पेड़ की ठूंठ को कहा। डैश करके आगे लिखेंगे, मह्यम मत्स्यम देहि, मुझको मछली दो, अन्यथा नहीं तो काष्ठम देहि, लकड़ी दो। शृगालः स्थाणुम उवाच मह्यम मत्स्यम देहि अन्यथा काष्ठम देहि।
सियार ने पेड़ की ठूंठ से कहा, मुझे मछली दो या लकड़ी दो। ये हिंदी तात्पर्य हुआ। तो इस तरह से जो भी प्रश्न पूछे जाएंगे, कोई आवश्यक नहीं कि जो प्रश्न है ये प्रश्न ही आपको पूछे जाएं। पाठ के बीच से कोई भी प्रश्न दिया जा सकता है और उसका हिंदी में या संस्कृत में उत्तर लिखने के लिए कहा जा सकता है। चूँकि अभ्यास में यहाँ संस्कृत में उत्तर लिखने के लिए कहा गया है, इसलिए मैंने संस्कृत में बताया और साथ-साथ हिंदी में भी इसका उत्तर क्या हो सकता है ये मैंने बताया। तो निश्चित रूप से आप इन चीज़ों से अवगत हो गए होंगे। चलिए हम अगले अभ्यास की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है निम्नलिखित प्रश्नानाम उत्तराणि हिंदी भाषया लिखत। अब इसका तात्पर्य क्या हो, देखिए प्रश्न जो पूछा जाता है उसका निर्देश भी हमें समझना आवश्यक है। निर्देश जो दिया गया है इसका तात्पर्य है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर हिंदी भाषा में लिखो। अर्थात यहाँ जो प्रश्न दिए जा रहे हैं इन प्रश्नों के उत्तर हमें हिंदी भाषा में लिखना है। पहला प्रश्न देखते हैं, वृद्धा किम पक्ववती। वृद्धा, वृद्धा ने अर्थात उस बूढ़ी महिला ने क्या पकाया था? तो हमने पाठ में देखा वृद्धा क्या पका रही थी? हाँ, बड़ा भजिया पकाए थे, बिल्कुल सही। तो अब इसको क्या करना है हमको, देखिए प्रश्न का उत्तर पूछा गया है हिंदी में लिखने के लिए, लेकिन प्रश्न यदि यही हो और इसका उत्तर लिखने के लिए हमें संस्कृत में कह दिया जाए तब कैसे करेंगे? तो इसलिए पुनः हम संस्कृत में भी किसका, इसका उत्तर कैसे दिया जाएगा ये देखेंगे और साथ ही हिंदी में इसका उत्तर क्या होगा ये भी देखेंगे। तो प्रश्न है वृद्धा किम पक्ववती, तो संस्कृत में इसका उत्तर लिखेंगे वृद्धा वटिका भुंजिका पक्ववती। वृद्धा ने, हिंदी में उत्तर लिखेंगे, वृद्धा ने बड़ा भजिया पकाया था। तो इस तरह से संस्कृत में भी हम उत्तर देने में समर्थ होंगे और हिंदी में भी उत्तर दे सकते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं, अजाचारिका बालिका काम खादितवती। अजाचारिका बालिका ने, भेड़ चला चराने वाली उस बालिका ने क्या खा लिया? ये प्रश्न है, तो उत्तर देंगे। तो उत्तर हम संस्कृत में पहले देखते हैं, तो प्रश्न की भाषा में हम उत्तर देने का प्रयास करते हैं। अजाचारिका बालिका वटिकाम खादितवती। अजाचारिका बालिका ने, हिंदी में तो भेड़ चराने वाली या बकरी चराने वाली बालिका ने बड़ा को खा लिया था। कौन से बड़ा को? उस बड़ा को जो सियार लाया था, कहीं से लेके आया था, उस बड़ा को उस अजाचारिका बालिका ने, भेड़ चराने वाली बालिका ने खा लिया था। ये उसका हिंदी में उत्तर होगा। अगला प्रश्न है, शृगालः अजाचारिकां बालिकां किम कथयत्।
सियार ने अजाचारिका बालिका को क्या कहा था? कब कहा था? जब अजाचारिका बालिका के पास वो बड़ा छोड़कर गया था, लेकिन जब वो वापस आया तब उससे बड़ा मांगता है, मुझको बड़ा दो, लेकिन बड़ा उसके पास था नहीं। क्यों? क्योंकि उस अजाचारिका बालिका ने बड़ा को खा लिया था। तब सियार ने उस अजाचारिका बालिका से क्या कहा? यह प्रश्न जो है इस प्रसंग का है। तो इसका उत्तर क्या होगा? तो सियार ने क्या कहा था उस अजाचारिका बालिका को कि मुझे या तो बड़ा दो या बकरी दो, ये कहा। तो ये हिंदी का तात्पर्य है। तो संस्कृत में इसका उत्तर कैसे लिखेंगे? संस्कृत में उत्तर लिखेंगे, प्रश्न की भाषा में उत्तर देंगे। शृगालः अजाचारिकां बालिकाम अकथयत। जैस करके लिखेंगे आगे, मह्यम वटिकाम अजाम वा ददातु। मुझे बड़ा अजा, सियार ने अजाचारिका बालिका को कहा। जैस करके लिखेंगे, हिंदी में भी लिखते हैं तो भी, मुझे बड़ा या बकरी दे दो। ये सियार ने अजाचारिका बालिका को, उस भेड़ चराने वाली बालिका को, बकरी चराने वाली बालिका को ये कहा था। चलिए आगे बढ़ते हैं। शृगालः वधूं किम निर्देशितवान? प्रश्न का तात्पर्य है, सियार ने वधू को क्या निर्देश दिया था? क्या निर्देश दिया था? जब वधू को वह घर ले आया था अपने, तब उसको धान कूटने में संलग्न करा दिया था, अर्थात धान कूटने का निर्देश उसे दिया था। तो उत्तर क्या होगा? उत्तर हम संस्कृत में पहले देखते हैं। शृगालः वधूं मूसलेन धान्य कूटनाय निर्देशितवान। सियार ने वधू को मूसल से धान कूटने का निर्देश दिया था। आप जानते हैं धान किससे कूटा जाता है? मूसल से कूटा जाता है। पहले के समय में घरों घरों में, प्रायः सब घरों में धान कूट कर उससे चावल निकाला जाता था और फिर उस चावल को पकाया जाता था, जिसको हम भोज्य पदार्थ के रूप में ग्रहण करते हैं। तो ये पहले सब घरों में हुआ करता था मूसल। तो शृगालः वधूं किम निर्देशितवान? तो शृगालः वधूं निर्देशितवान, ऐसा भी आप उत्तर लिख सकते हैं। शृगालः वधूं निर्देशितवान, जैस करके लिखें, मूसलेन धान्य कूटनाय। हिंदी में उत्तर लिखेंगे, शृगालः सियार ने वधू को मूसल से धान कूटने का निर्देश दिया था। ये इसका उत्तर हुआ। आगे बढ़ते हैं। वरस्य प्रश्न है, वरस्य ज्ञातिभिः जनैः कस्य स्वागतम कृतम? वर के परिचित लोगों के द्वारा, उसके परिजनों के द्वारा कस्य स्वागतम क्रियम कृतम, किसका स्वागत किया? वर के जो परिचित लोग थे, परिजन थे, उनके द्वारा कस्य स्वागतम कृतम, किसका स्वागत किया गया? तो वर के परिचित लोगों के द्वारा किसका स्वागत किया गया था? जो नवागत वधू थी उसका स्वागत किया गया था। तो उत्तर इसी भाषा में भी लिखना है। तो वरस्य ज्ञाति भी जनैः वध्वाः, वधू के षष्ठी विभक्ति लगाएंगे। वरस्य ज्ञाति भी जनैः वध्वाः स्वागतम कृतम, वर के परिजनों के द्वारा वधू का स्वागत किया गया। ये हिंदी में उत्तर हुआ। तो इस तरह से जो भी प्रश्न आएंगे उसके उत्तर हमें संस्कृत में या हिंदी में लिखने के लिए कहा जाए तो उसके लिए हमें समर्थ होना है। तो हमें हिंदी और संस्कृत दोनों में उत्तर देने के लिए तैयार रहना है। चलिए हम अगले अभ्यास की ओर आगे बढ़ते हैं। अब देखते हैं विभिन्न परीक्षाओं में केवल इस तरह के प्रश्न नहीं पूछे जाते हैं, अपितु भिन्न भिन्न प्रकार के भी प्रश्न पूछे जाते हैं। जैसे कोई एक पंक्ति दे दिया जाए और उन पंक्ति, उस पंक्ति में से किसी शब्द को वहां से हटा दिया जाए, गायब कर दिया जाए, लुप्त कर दिया जाए और कहा जाए कि हाँ यहाँ पर क्या शब्द आएगा, इसकी आप पूर्ति कीजिए, अर्थात रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। लेकिन संस्कृत में जब प्रश्न पूछा जाएगा तो निर्देश भी प्रायः संस्कृत में दिया जाता है। तो संस्कृत में रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, इसके लिए निर्देश क्या होगा? तो निर्देश होता है रिक्त स्थानानि पूरयत, रिक्त स्थानों की पूर्ति करो, ये निर्देश हुआ। अब आइए हम जो रिक्त स्थान के वाक्य यहाँ दिए हुए हैं उन वाक्यों को देखते हैं। पहला वाक्य है अहम रिक्त स्थान विभेमि। ध्यान दीजिएगा, भय के अर्थ में जित भय के अर्थवाचक जितने शब्द होते हैं इनके योग में पंचमी भक्ति होती है। तो यहाँ जो भी उत्तर होगा उसमें पंचमी भक्ति का प्रयोग होना चाहिए। तो आपको यह देखना है, चूंकि यह जो प्रश्न है पाठ से संबंधित है, इसलिए पाठ से संबंधित उत्तर का ही समावेश आपको करना है। दूसरा उत्तर लिखेंगे तो वो सही नहीं माना जाएगा। तो प्रश्न है अहम रिक्त स्थान विभेमि, मैं खाली स्थान से डरता हूं। पाठ में किसी ने कहा था क्या कि मैं किसी से डरता हूं? पाठ का नाम क्या है? लोष्ठ श्रृगालयोः मित्रता। लोष्ठ ने कहा था कि श्रृगाल ने कहा था? नहीं, श्रृगाल तो अपने मित्र को स्नान करने के लिए ले जाना चाहता था। तब लोष्ठ ने कहा था, क्या कहा था? अर्थात उस मिट्टी के ढेले ने कहा था, क्या कहा था? कि मैं जल से डरता हूं। हाँ, तो यहां पर यह जो प्रसंग है अहम खाली स्थान विभेमि, तो किससे डरता था? जल से। तो जल में आप पंचमी विभक्ति लगा दीजिए, इसका उत्तर बन जाएगा। तो उत्तर होगा अहम जलात विभेमि। जलात, इसमें आप क्या कर देंगे? रेखांकित कर दीजिए इस पद को।
ये उत्तर हो गया। तो इस तरह से इसका हिंदी अर्थ क्या हो गया? मैं जल से डरता हूं। रिक्त स्थान की पूर्ति भी हम कर लिए, जलात शब्द लिख दीजिए, रिक्त स्थान की पूर्ति हो गई। तो अहम के बाद जो रिक्त स्थान है वहां लिख दीजिए जलात। फिर विभेमि, विभेमि मतलब डरता हूं, डर अर्थ में है, भय अर्थ में है। तो भय अर्थ वाले जितने वाचक शब्द होते हैं उनके योग में पंचमी विभक्ति का प्रयोग होता है। तो जल में हमने पंचमी विभक्ति का प्रयोग कर दिया और उस शब्द को यहाँ लिख दिया। तो इस तरह से हम पहले रिक्त स्थान की पूर्ति करने में समर्थ हो गए। चलिए आगे बढ़ते हैं। जलपातेन रिक्त स्थान विनष्टम जातम। बार बार जल गिरने से क्या नष्ट हो गया था? वो मिट्टी का ढेला। उस मिट्टी के ढेले को संस्कृत में क्या कहते हैं? उसको कहते हैं लोष्ठ। तो लोष्ठ जो है इसमें आप द्वितीय विभक्ति का प्रयोग कर दीजिए, प्रयोग कर दीजिए। तो जलपातेन लोष्ठम विनष्टम जातम। बार बार जल गिरने से या जल गिरने से या जल के कारण लोष्ठ मिट्टी का ढेला विनष्ट हो गया, अर्थात गल गया था। तो जलपातेन रेखांक के जो रिक्त स्थान है वहां शब्द आएगा लोष्ठम विनष्टम जातम। जल गिरने से, जल में गीला होने के कारण मिट्टी का ढेला नष्ट हो गया। यह हिंदी में इसका तात्पर्य हुआ। आगे बढ़ते हैं। काष्ठम संस्थाप्य, काष्ठम स्थाप्य रिक्त स्थान गतः। काष्ठम स्थाप्य लकड़ी पर रखकर, काष्ठम स्थाप्य लकड़ी को रखकर रिक्त स्थान गतः। कह गतः? श्रृगालः गतः। कुत्र गतः? भ्रमणार्थम गतः। तो काष्ठम स्थाप्य भ्रमणार्थम गतः। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला रिक्त स्थान है काष्ठम स्थाप्य रिक्त स्थान गतः, ये वाक्य है। अब रिक्त स्थान की पूर्ति करनी है हम। तो काष्ठम स्थाप्य लकड़ी को रखकर खाली स्थान गतः, खाली स्थान गया। यहां पर दो चीजें हो सकती हैं, एक कौन गया और कहां गया। तो उत्तर आप देंगे, तो दोनों आधार पर उत्तर दे सकते हैं। तो यदि हम कहेंगे कौन गया तो वहां उत्तर हो सकता है क्या कि कौन गया था? श्रृगाल गया था। तो काष्ठम स्थाप्य श्रृगालः गतः ऐसा कह सकते हैं, अर्थात लकड़ी को स्थापित करके रखकर सियार गया था, ये कह सकते हैं। या दूसरा उत्तर क्या हो सकता है? दूसरा उत्तर हो सकता है काष्ठम स्थाप्य भ्रमणार्थम गतः। यहां पर कर्ता पद छुपा हुआ है, तो सह गतः, कह गतः? शृगालः गतः। कुत्र गतः? भ्रमणार्थम गतः। कथम? तो काष्ठम स्थाप्य, लकड़ी को रख कर, भ्रमणार्थम गतः, लकड़ी को रख कर घूमने के लिए गया था। शृगालः काष्ठम स्थाप्य भ्रमणार्थम गतः, ऐसा एक पूरा वाक्य हो सकता है। लेकिन यहाँ पर चूंकि कर्ता पद को नहीं दिया गया है, इसलिए आप उत्तर में कर्ता पद को भी ले सकते हैं, या कर्ता पद को आप नहीं लेते हैं तब की स्थिति में वो आपको यह देना होगा उत्तर कि वो कहाँ गया था और किस लिए गया था। तो उत्तर होगा काष्ठम स्थाप्य भ्रमणार्थम गतः। या दूसरा उत्तर हो सकता है काष्ठम स्थाप्य शृगालः गतः। चलिए आगे बढ़ते हैं। स्ववटिकाम रिक्त स्थान बालिकायै दत्तवान। स्ववटिकाम अपनी वटिका को, अर्थात वटिका मतलब अपने बड़ा को, रिक्त स्थान बालिकायै दत्तवान, बालिका के लिए दिया था। अपने बड़ा को रिक्त स्थान बालिका के लिए दिया था। प्रसंग कहाँ का है? सियार बड़ा लेकर आया था उस वृद्धा महिला से और उसको किसको दिया था? उस अजाचारिका बालिका को दिया था, अर्थात भेड़ चराने वाली जो बालिका थी उस बालिका को उसने बड़ा को दिया था। तो ये प्रसंग, प्रश्न जो है वहां का है। तो आइए इसका उत्तर क्या होगा देखते हैं। तो स्ववटिकाम, वो बालिका थी, बालिका को कैसी थी? वो भेड़ बकरी चराने वाली थी, इसलिए उसको अजाचारिका कहा गया। तो बालिका यही किस बालिका के लिए? तो बालिका में यहाँ चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हुआ है। बालिका यही बालिकाभ्याम बालिकाभ्यः, बालिका यही बालिकाभ्याम बालिकेभ्यः। तो यहाँ ये चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हुआ है, चतुर्थी विभक्ति एक वचन का, इसलिए उसका जो देखिए जब विशेषण विभक्ति लगा हो तो विशेष्य में भी विभक्ति का प्रयोग, उसी विभक्ति का प्रयोग होगा। तो बालिका, बालिका क्या करती थी? वो अजाचारिका थी, अर्थात भेड़ बकरी चराने वाली थी। तो बालिका में चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हुआ है, इसलिए अजाचारिका जो शब्द है इसमें भी हमें चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग करना होगा। तो इस तरह से हम इसका उत्तर लिखेंगे। तो उत्तर होगा स्ववटिकाम अजाचारिका।
बालिकायै बालिकायै दत्तवान। अपने बड़ा को भेड़ चराने वाली बालिका को दिया था। ये हिंदी में तात्पर्य हुआ इसका। आइए आगे बढ़ते हैं। ताम अजाम कह नीतवान, उस भेड़ को, बकरी को, कह कौन, ताम अजाम कह रिक्त स्थान, यह रिक्त स्थान की पूर्ति करना है। तो ताम मतलब उस, अजाम मतलब बकरी को, कह मतलब कौन, इसके बाद खाली स्थान है, रिक्त स्थान है, इसकी पूर्ति करना है। तो प्रश्न पूछा जा रहा है यहाँ पर, उस भेड़ को या उस बकरी को कौन ले गया? तो ले गया के लिए नीतवान, नी धातु होता है, इसका प्रयोग करेंगे। नी मतलब ले जाना, तो उससे शब्द बनाएंगे, उसका भूतकाल रूप लेना है हमको। तो भूतकाल रूप बनाने के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, या तो हमें लकार में जाना पड़ेगा या कृदंत का प्रयोग करेंगे। तो कृदंत में अक्तवतु प्रत्यय होता है, इसका प्रयोग करेंगे। तो नी धन अक्तवतु प्रत्यय, इस प्रकार से क्या शब्द बनेगा, नीतवान। तो ताम अजाम कह नीतवान, और इस तरह से अंत में प्रश्नवाचक चिन्ह का प्रयोग करेंगे। क्यों? क्योंकि यह प्रश्नवाचक वाक्य बन गया। तो ताम अजाम कह नीतवान, उस बकरी को कौन ले गया, इस तरह से ये पूरा वाक्य हुआ। तो इस तरह से हम कुछ वाक्य हैं जिनका रिक्त स्थानों की पूर्ति कैसे कर सकते हैं, ये हमने अभी देखा। चलिए हम अगले अभ्यास की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है संधि विच्छेदम कुरुत। ध्यान दीजिएगा, जब हम संधि की बात करते हैं या व्याकरणिक तत्वों की बात करते हैं तो व्याकरण के अंशों को हम पृथक से पढ़ें या पृथक से पढ़ाएं ये आवश्यक नहीं, क्योंकि हम जिन अंशों को पढ़ रहे हैं वह बहुत से व्याकरणिक अंश आते हैं। पाठ में भी हमने देखा बहुत से शब्द हैं जिनमें संधि का प्रयोग हुआ है, अर्थात वे संधि पद हैं, तो उन संधि पदों को हमें अलग करना आना चाहिए। इसी तरह सामासिक पद हैं, उनको अलग करना आना चाहिए। कोई शब्द दिया गया है तो उसके शब्द के रूप को हमको पहचानना आना चाहिए। धातु रूप दिया हुआ है तो उस धातु रूप को पहचानना आना चाहिए। अव्यय पदों को पहचानना आना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा प्रश्न है अभ्यास में, वो है संधि विच्छेदम कुरुत, अर्थात यहाँ जो पद दिए गए हैं उनके हमें संधि विच्छेद करना है। तो आइए देखते हैं। पहला पद है, पहला शब्द आया हमारे पास न्यावर्तयत। अब इसका क्या करना है हमें, यहाँ अर्थ नहीं पूछा जा रहा है, यहाँ इसको करना है हमको संधि विच्छेद करना है। तो संधि विच्छेद हम करेंगे तो देखते हैं निधन अवर्तयत, न्यवर्त्यत का संधि विच्छेद क्या होगा? निधन अवर्त्यत। ये संधि विच्छेद हो गया। यहां संधि का नाम नहीं पूछा गया, लेकिन यदि किसी परीक्षा में संधि का नाम भी पूछ दिया तब क्या नाम होगा यहां? तो आप जानते हैं यण स्वर संधि के विषय में इको यणचि एक सूत्र है, उस सूत्र के अनुसार ई को य हो जाता है। तो निधन अवर्त्यत, यहां पर यण स्वर संधि हुआ, ई के आगे अ आया तो ई और अ दोनों का योग होने पर ई जो है य में परिवर्तित हो गया। यण स्वर संधि का नियम आप जानते हैं, ई के आगे, उ के आगे और री के आगे भिन्न स्वर आने पर इन्हें क्रमशः य, व और री को र और री को ल हो जाता है। यह यण स्वर संधि का नियम है। तो उसका एक उदाहरण आप सभी जानते हैं, एक सामान्य रूप से एक प्रश्न किया जाता है, इत्यादि, इति धन आदि, इति इत्यादि। यहाँ कौन सी संधि है कहते हैं? यण स्वर संधि। लेकिन परीक्षा में केवल वही उदाहरण हो आवश्यक नहीं है, आपको नियम जानना है, नियम के आधार पर संधि का निर्णय करना है। तो नियम मुख्य है, उदाहरण मुख्य नहीं है। उस नियम के आधार पर एक नहीं अनेकों उदाहरण, नियम के आधार पर एक नहीं अनेक उदाहरण बनते हैं। तो यहाँ जो शब्द प्रयुक्त हुआ है उसका हमने संधि विच्छेद किया। नियवर्त्यत शब्द है, संधि विच्छेद है नि धन अवर्त्यत, और संधि का नाम है यण स्वर संधि। अगला पद देखते हैं, लोष्ठोपरि। इसको हमको क्या करना है? अलग करना है। लोष्ठ धन ऊपरी, यहां पर हम देखते हैं लोष्ठ, यहां अ है और अ के आगे उ आया है, अ के आगे उ आने पर वो क्या हो गया? ओ का रूप धारण कर लिया। ये कब होता है? अ और आ के आगे भिन्न स्वर आने पर, अ और आ के आगे उ का प्रयोग होने पर ओ हो जाता है, ई का प्रयोग होने पर ए हो जाता है। ये कहाँ होता है? ये होता है गुण स्वर संधि में। तो यहां पर हम देखते हैं शब्द है लोष्ठोपरि, लोष्ठ धन ऊपरी, गुण स्वर संधि। अगला शब्द है नासीत, न धन आसीत इति नासीत। यहां पर दीर्घ स्वर संधि का प्रयोग हुआ है। जब समान स्वर आपस में मिलते हैं और उसका स्वरूप दीर्घ हो जाता है, ये दीर्घ स्वर संधि का एक सामान्य सा नियम है। तो न धन आसीत, न में अ है और उसके आगे आ आया, दोनों मिलकर क्या हो जाते हैं? अ और आ का योग होके आ हो गया। तो इस तरह से यहाँ पर न धन आसीत ये नासीत बना। ये दीर्घ स्वर संधि का उदाहरण है। अगला पद है प्रत्युपकारे, प्रति धन उपकारे।
यहां भी हम देखते हैं ई के आगे उ का प्रयोग हुआ है और दो फिर ई जो है य में बदल गया, अर्थात यह भी यण स्वर संधि का उदाहरण है। प्रतिधन प्रत्युपकारे प्रतिधन उपकारे यण स्वर संधि। अगला पद देखते हैं सोल्लासेन। प्यारे बच्चों, एक चीज देखिएगा, कभी भी कोई भी शब्द दिया जाता है उसमें केवल एक ही संधि हो ये आवश्यक नहीं होता है। कभी-कभी कुछ शब्द ऐसे होते हैं जिनमें एक से अधिक संधियों का प्रयोग होता है। जैसे यहाँ पर यह जो शब्द आया है इसमें एक से अधिक संधि का प्रयोग हुआ है। सोल्लासेन, स धन उत धन लासेन। तो इस तरह से यहाँ पर दो स्थानों पर संधि का प्रयोग हुआ है। स धन उत, यहाँ पर गुण स्वर संधि का प्रयोग हुआ, फिर उत धन लासेन, यहाँ पर व्यंजन संधि का प्रयोग हुआ। तो इस तरह से सोल्लासेन इस शब्द में दो संधियां हैं, एक गुण स्वर संधि और दूसरा व्यंजन संधि। तो चलिए अब हम अगले अभ्यास की ओर आगे बढ़ते हैं। हमारा अगला अभ्यास है धातु प्रत्ययोः विभागम कुरुत। तात्पर्य क्या हुआ? अर्थात धातु और उनके प्रत्यय दोनों को विभाग करना है, अर्थात अलग-अलग करना है। आप जानते हैं धातु में विभिन्न कृदंत प्रत्ययों का प्रयोग होता है। तो कृदंत युक्त जो धातु हैं उन धातुओं में से मूल धातु और कृदंत प्रत्यय जो हैं उनको अलग-अलग करना है। इसलिए लिखा है धातु प्रत्ययोः विभागम कुरुत। धातु और प्रत्यय दोनों को विभाग करना है, अर्थात अलग करना है, पृथक करना है। कभी-कभी इसको लिखा जाता है प्रकृति प्रत्ययौ पृथक कुरुत, अर्थात प्रकृति अर्थात धातु और प्रत्यय कृदंत जो होते हैं उनको अलग-अलग करना है, ये कहा जाता है। तात्पर्य वही है, धातु प्रत्ययो कहा जाए या प्रकृति प्रत्ययो कहा जाए तो दोनों का तात्पर्य वही होता है। पहला शब्द है स्नात्वा। इसके धातु को अलग करना है और प्रत्यय को अलग करना है। तो स्नात्वा जो शब्द बना है यह जो है वह स्ना धातु और त्वा प्रत्यय के योग से बना है। जब त्वा प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है तो उसमें आधा क जो है इसका लोप हो जाता है और त्वा शेष बचता है। तो स्नाधन त्वा बराबर स्नात्वा। अगला शब्द है गंतुम। गम धन तुमुन। गम अर्थात जाना और तुमुन प्रत्यय के लिए अर्थ में भी प्रयुक्त होता है। तुमुन प्रत्यय का जो प्रयोग किसी धातु के साथ किया जाता है तब उसमें से तुम शेष बचता है और उ न, ये दोनों क्या हो जाता है? लोप हो जाता है। तो गम धातु के साथ तुमन प्रत्यय का योग हुआ और इस तरह से शब्द बनता है गन तुम। गम का म जो है वो न में परिवर्तित हो गया यहाँ। अगला शब्द है संस्थाप्य। देखिए, यहाँ पर स्था धातु है और ल्य प्रत्यय है। ल्य प्रत्यय एक ऐसा प्रत्यय है जिसका प्रयोग जब किसी धातु के साथ किया जाता है तब यह अपने साथ उपसर्ग भी साथ लेकर आता है। और आप जानते हैं किसी भी शब्द या धातु में उपसर्ग का योग शब्द या धातु के पहले होता है और प्रत्यय का योग जो है बाद में होता है। तो ल्य प्रत्यय का जब प्रयोग होता है तो ल्यप तो शब्द के पीछे जाकर जुड़ता है, लेकिन वो अपने साथ उपसर्ग लेकर आता है और वह उपसर्ग जो है किसी शब्द या धातु के सामने जोड़ता है। अर्थात उस शब्द या धातु, जब हम ल्यप प्रत्यय की बात करते हैं तो ये धातु कृदंत प्रत्यय है और कृदंत प्रत्यय का योग जो है धातु के साथ होता है। इसलिए ल्यप प्रत्यय का योग जब धातु के साथ होता है तो उस धातु के पहले उपसर्ग भी आकर जुड़ जाता है। तो इस तरह से यहाँ यह जो शब्द आया है संस्थाप्य, तो स्था धातु है और ल्यप प्रत्यय है, लेकिन ये अपने साथ सम उपसर्ग लेकर आता है। तो इसलिए जब हम इस धातु के धातु और प्रत्यय को अलग करेंगे तब उसके साथ हमें उपसर्ग को भी बताना पड़ेगा कि हाँ नहीं, ये उपसर्ग है जो ल्यप के साथ आया था। तो यहाँ आप देखते हैं सम उपसर्ग है, स्था धातु है और ल्यप प्रत्यय है। तो इस तरह से इसको अलग करेंगे, सम धन स्था धन ल्यप इति संस्थाप्य। अगला शब्द है गतः। गम धातु क्त प्रत्यय। क्त प्रत्यय का प्रयोग भूतकालिक क्रिया का रूप बनाने के लिए किया जाता है और इसका प्रयोग तीनों लिंगों में होता है, पुल्लिंग, नपुंसकलिंग और स्त्रीलिंग में। यहां पर जो रूप प्रयुक्त हुआ है गतः, यह पुल्लिंग का रूप है। यदि स्त्रीलिंग होता तब इसका रूप क्या होता? तब इसका रूप होता गता। नपुंसकलिंग में इसका रूप क्या होता? इसका रूप होता गतम। तो गम धातु त प्रत्यय पुल्लिंग का रूप यहां हमारे सामने है। तो गतः को जब हम अलग करते हैं, प्रत्यय को अलग करते हैं, तो हमको बताना होगा यहाँ गम धातु त प्रत्यय पुल्लिंग का यह रूप है। आगे बढ़ते हैं। खादितवान, खाद धातु है और क्तवत प्रत्यय का यहाँ प्रयोग हुआ है। यह भी पुल्लिंग का रूप है। त और क्तवत प्रत्यय दोनों का प्रयोग जब किसी धातु में किया जाता है तो उससे बने हुए जो शब्द होते हैं उसके रूप तीनों लिंगों में बनते हैं और ये शब्द होते हैं और इसके शब्द के रूप चलते हैं। तो यहाँ जो शब्द बना है खादितवान, यह पुल्लिंग का शब्द है। खाद धातु क्तवतु प्रत्यय खादितवान। जैसे पुल्लिंग है तो पुल्लिंग में इसके जैसे शब्द रूप बनेगा, क्या बनेगा? खादितवान, खादितवंतौ, खादितवंतः, इस तरह से इसके रूप बनेंगे। खैर, अब यहाँ रूप बनाने के लिए नहीं कहा गया है, जितना काम कहा गया उतना करते हैं। तो खादितवान, खाद धातु धन क्तवतु प्रत्यय। आगे बढ़ते हैं, निर्मितवती। यहाँ निर उपसर्ग है, मा धातु है और क्तवतु प्रत्यय का प्रयोग हुआ है। तो इस तरह से निर धन मा धन क्तवतु इति निर्मितवती, यह स्त्रीलिंग वाचक शब्द बना। तो इस तरह से कोई भी शब्द यदि दिया जाता है, उसमें से धातु क्या है ये हमको पहचानना है और उनमें कौन सा प्रत्यय प्रयोग हुआ है ये हमें अलग करना होगा। तो प्यारे बच्चों, अभी इस प्रसंग में हमने यह जाना कि प्रत्यय का प्रयोग जब किसी धातु में किया जाता है तो अधिकांश प्रत्यय केवल धातु के साथ योग होते हैं, लेकिन कुछ प्रत्यय ऐसे भी होते हैं जो अपने साथ उपसर्ग भी लेकर आते हैं, उनमें से हैं ल्यप प्रत्यय। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं और अगले अभ्यास में हम देखते हैं कुछ और चीजों को। तो हमारा अगला अभ्यास है अधोलिखितानाम शब्दानाम धातु लकार पुरुष वचनानि लिखत। अब यहाँ पर कुछ शब्द लिखे हुए हैं, ये शब्द भी कैसे हैं? ये भी धातु रूप वाले शब्द हैं। इन शब्दों में से हमें इनके मूल रूप क्या हैं, अर्थात धातु क्या है, वो कौन से लकार में प्रयुक्त हुआ है, उसमें कौन सा पुरुष प्रयुक्त हुआ है और कौन सा वचन प्रयुक्त हुआ है, इन सबको बताना है। निर्देश लिखा है अधोलिखितानाम शब्दानाम, नीचे लिखे हुए शब्दों के धातु लकार पुरुष वचनानि, अर्थात धातु भी बताना है, पुरुष भी बताना, लकार भी बताना है, धातु बताना है, लकार बताना है, पुरुष और वचन, इन चार चीजों को हमें बताना है। तो आइए हम देखते हैं। पहला शब्द है चलतु। चलतु यह धातु रूप है। अब इसका मूल धातु क्या है ये हमको देखना होगा। चलतु का तात्पर्य होता है चलो, और इसमें धातु जो प्रयुक्त हुआ है वो है चल। चल मतलब चलना। तू ताम अंतु आप जानते हैं, इन प्रत्ययों का योग कहाँ होता है? लोट लकार में होता है। तो लकार क्या हो गया? लकार हो गया लोट लकार। और चलतु पुरुष कौन सा है? तू ताम अंतु कहते हैं, तू अर्थात लोट लकार प्रथम पुरुष और वचन एक वचन। तो इस तरह से चलतु शब्द को हमने पहचान लिया कि इसका चल जो है मूल धातु है, लोट लकार यहाँ प्रयुक्त हुआ है, प्रथम पुरुष और एक वचन का यह रूप है चलतु। तो इस तरह से अब देखिए एक छोटा सा शब्द है चलतु, लेकिन इसके किस तरह से विभाग किए जा सकते हैं, इन सभी विभागों को हमको पहचानना है और तब ये शब्द को हम पहचान पाएंगे और उसके सही अर्थ तक पहुंच सकते हैं, शब्द का सही सही विश्लेषण कर हम कर पाएंगे। तो आइए इसी तरह से और अन्य शब्दों को हम देखते हैं।
अगला शब्द आया आगच्छावह। यह शब्द कैसे बना? देखिए, गम जो है धातु है, लेकिन इसमें आ उपसर्ग का प्रयोग हुआ है। आ धन गम, ये धातु हम बताएंगे। गम धातु है और उसमें आ का योग हुआ है, इसलिए आ धन गम इति आगम। तो आ धन अलग अलग ही बताना है आपको, आ धन गम ये मूल रूप है इसका, अर्थात धातु। फिर लकार क्या है? लकार है यहां लट लकार, पुरुष उत्तम पुरुष और वचन द्विवचन। प्रयोग कहां और कैसे होता है? आगच्छामि, आगच्छावह, आगच्छामः। तो उत्तम पुरुष द्विवचन का यह रूप है, किसमें? लट लकार में। तो धातु क्या बताया आपको? आ धन गम। तो आ धन गम इसका धातु हो गया, लट लकार का प्रयोग है, उत्तम पुरुष और द्विवचन। आगे बढ़ते हैं, बिभेमि यह शब्द है, इसका मूल धातु है भी, भय अर्थ में, और लकार है लट लकार, वर्तमान काल, उत्तम पुरुष का प्रयोग हुआ है यहां, और यह एक वचन है इसमें, किसमें? बिभेमि में। इसका रूप कैसे बनता है? भी धातु, लट लकार, उत्तम पुरुष, रूप आप जानते हैं। इसका रूप बनता है बिभेमि, बिभेमि, विभीवह, विभीमः, ये इसका रूप बनता है। तो यहां जो शब्द दिया है बिभेमि, ये कहाँ है? ये उत्तम पुरुष एक वचन और लट लकार का यह रूप है, भी मूल धातु है। तो बिभेमि भी मूल धातु, लट लकार, उत्तम पुरुष, एक वचन का यह रूप है। इस तरह से हम इसकी पहचान करेंगे। आगे बढ़ते हैं, अगला शब्द है करिष्यामि। धातु है इसका क्री, क्री मतलब होता है करना, करिष्यामि मतलब करूंगा, मैं करूंगा, ये इसका तात्पर्य है। अहम करिष्यामि ऐसा कहते हैं ना। तो करिष्यामि, क्री जो है क्या है? मूल धातु है, लकार लिट लकार है, भविष्यत काल, पुरुष उत्तम पुरुष और वचन एक वचन, करिष्यामि। शक्नोसि यह शब्द है, इसका धातु है सक, समर्थ अर्थ पे है यह, लट लकार का प्रयोग हुआ है, मध्यम पुरुष एक वचन का रूप है। तो सक धातु लट लकार मध्यम पुरुष में रूप क्या बनता है? मध्यम पुरुष में इसका रूप बनता है शक्नोसि, शक्नूथः, शक्नूथ।
सी था था, आप जानते हैं, तो सी का यहां प्रयोग हुआ है, अर्थात लट लकार मध्यम पुरुष एक वचन का यह रूप है। तो सक धातु है, लट लकार है, मध्यम पुरुष एक वचन का यहां प्रयोग हुआ है। अवदत, अवदत मतलब, अवदत का तात्पर्य होता है बोला था, भूतकाल का रूप है, भूतकाल अर्थात लंग लकार। धातु क्या है? धातु है वद, वद मतलब बोलना, लंग लकार, प्रथम पुरुष एक वचन। तो इस तरह से हम लंग अवदत जो शब्द है इसको हम पहचान सकते हैं। इसी तरह से जितने भी धातु रूप होंगे उन सभी को इसी तरह से उनके मूल धातु क्या है, उनमें कौन से लकार का प्रयोग हुआ है, कौन से पुरुष का प्रयोग हुआ है और कौन से वचन का प्रयोग हुआ है, इसको यदि हम भली भांति जाएंगे, जान पाएंगे, तब निश्चित रूप से उसका जो मूल अर्थ है, सही अर्थ है, उस तक भी हम पहुंच पाएंगे और इस तरह से हम अपने संस्कृत को समर्थ बना सकेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं अगले अभ्यास की ओर। हमारा अगला अभ्यास है अधोलिखित पदानाम मूल शब्द विभक्ति वचनानि लिखत। नीचे लिखे हुए पदों के क्या पहचानना है? मूल शब्द पहचानना है, विभक्ति पहचानना है और वचन पहचानना है। तीन चीजें पहचान करनी है। अर्थात जो शब्द दिए गए हैं उन शब्दों के मूल शब्द क्या है ये पहचानना है, उन शब्दों में कौन सी विभक्ति लगी यह पहचानना है और उनमें कौन से वचन का प्रयोग हुआ है यह पहचानना है। तो शब्द हैं तडागात। तडागात शब्द कैसे बना? मूल शब्द है तडाग, तडाग मतलब तालाब। विभक्ति देखते हैं, विभक्ति का प्रयोग हुआ है यहां पर पंचमी विभक्ति और वचन एक वचन, तात्पर्य होता है तालाब से, तडागात। तो तडा तडागात यह शब्द है पंचमी, इसका अर्थ होता है तालाब से। मूल शब्द है तडाग, पंचमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है और एक वचन का प्रयोग इस शब्द में हुआ है। तो इस तरह से तडागात शब्द के मूल शब्द, विभक्ति और वचन की हम पहचान कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। ज्वरेन, मूल शब्द है ज्वर, तृतीय विभक्ति एक वचन का यहां प्रयोग हुआ है और इसका तात्पर्य होता है ज्वर से। चुल्लिकायाम, इसका तात्पर्य होता है चुल्लिका में। चुल्लिका मूल शब्द है, सप्तमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है, एक वचन। तो चुल्लिकायाम, चुल्लिका मूल शब्द, सप्तमी विभक्ति, एक वचन। इसी तरह से तस्मै, तस्मै कहते हैं, यह तद मूल शब्द है, पुल्लिंग का यह रूप है, चतुर्थी विभक्ति का प्रयोग हुआ है और एक वचन। तद पुल्लिंग का रूप, चतुर्थी विभक्ति, एक वचन का रूप बनता है तस्मै। तस्मै ताभ्याम तेभ्यः, ये उसका रूप बनता है। सिरसी तस्मै का तात्पर्य क्या होता है? तस्मै का तात्पर्य होता है उसके लिए। सिरसी सिरसी मतलब सिर में या सिर पर। मूल शब्द है सिरस, सकारांत शब्द है यह, नपुंसे नपुंसकलिंग सकारांत शब्द है। सप्तमी विभक्ति का यहाँ प्रयोग हुआ है और एक वचन में प्रयोग हुआ है। तो सिरसी मूल शब्द है सिरस, सप्तमी विभक्ति एक वचन का प्रयोग हुआ है। सिरस शब्द के सप्तमी विभक्ति आप जानते हैं, सिरसी सिरसोह सिरस्सु। तो यहाँ जो शब्द दिया है वो सप्तमी विभक्ति का प्रयोग हुआ है इसमें और एक वचन में इसका प्रयोग होता है सिरसी। तो प्यारे बच्चों, इस पाठ में हमने जो यह पाठ जो लोक कथा पर आधारित पाठ है, लोष्ठ श्रृगालयो मित्रता, इस पाठ को हमने भली भांति समझा और इस पाठ के जो अभ्यास दिए हैं इन अभ्यासों को भी हमने ध्यानपूर्वक हल किया है। तो अब इस तरह से इस पाठ के संबंध में हमारी समझ पूरी तरह विकसित हो गई है। और अब निश्चित रूप से ऐसी ही किसी दूसरी लोक कथा जो है उसका आप संस्कृत में अनुवाद भी कर सकते हैं, उसका भावार्थ भी आप समझ सकते हैं और साथ ही साथ उस पाठ में या कहें कि इस पाठ में जितने व्याकरणिक तत्व आए हैं इन व्याकरणिक तत्वों का भी हमने भली भांति अध्ययन किया है। तो इस तरह से हम अपनी भाषा सामर्थ्य को इस पाठ के माध्यम से और बढ़ा सकते हैं या कहें कि हमारे शब्द भंडार में इस पाठ के माध्यम से वृद्धि होती है। साथ ही साथ हमें इस पाठ से महत्वपूर्ण शिक्षाएं भी मिलती हैं। हम अपने देश और प्रदेश की जो लोक कथाएं हैं इनसे हम भली भांति परिचित होते हैं। अब हम अगले पाठ के लिए अगले पाठ में पुनः मिलेंगे। तब तक के लिए नमो नमः।